इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Axcer 60 मिलीग्राम टैबलेट दवाओं के एक समूह से संबंधित है जिसे एंटीप्लेटलेट या ब्लड थिनर कहा जाता है। यह ब्लड वेसल में हानिकारक ब्लड क्लॉट के निर्माण को कम करता है। यह हृदय रोग वाले लोगों में हार्ट अटैक या स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। Axcer 60 मिलीग्राम टैबलेट को उन लोगों के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिन्हें हाल ही में हार्ट अटैक हुआ है या छाती में हार्ट से संबंधित तेज दर्द हुआ है, यानी कि अनस्टेबल एंजाइना, और जिन्हें हार्ट में स्टेंट लगे हैं। ये ऐसे लोगों को गंभीर हृदय संबंधी समस्याओं जैसे कि हार्ट अटैक, स्ट्रोक या स्टंट्स में खून के थक्के बनने से बचाने में मदद करता है। आपका डॉक्टर इस दवा के साथ एस्प्रिन, एक अन्य एंटीप्लेटलेट दवा भी निर्धारित करेगा। Axcer 60 मिलीग्राम टैबलेट को खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है और इसे प्रत्येक दिन नियमित रूप से एक ही समय पर लेना चाहिए। अगर आप बेहतर महसूस करते हैं तो भी इसे लेते रहना आवश्यक है। अगर आप इस दवा का सेवन बंद कर देते हैं तो यह आपको किसी अन्य हार्ट अटैक या स्ट्रोक होने की संभावना को बढ़ा सकता है। इस दवा का सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट खून निकलना है। अगर आपको कट लग जाता है या चोट लग जाती है तो खून निकलना रुकने में सामान्य से अधिक समय लग सकता है। आमतौर पर खून निकलना के ऐसे एपिसोड हल्के होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। कुछ लोगों को यह दवा लेने के बाद हल्के सांस फूलना हो सकते हैं, हालांकि यह आमतौर पर निरंतर उपचार के साथ अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर खून निकलना बना रहता है या सांस फूलना और खराब हो जाता है या ठीक नहीं होता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। Axcer 60 मिलीग्राम टैबलेट कुछ लोगों के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर आप शरीर में कहीं से भी खून निकलना है, जैसे पेट का अल्सर या मस्तिष्क के भीतर खून निकलना, तो इसे न लें। यह लिवर संबंधी बीमारी वाले लोगों को न लेने की सलाह दी जाती है। अगर आप पहले से ऐसी कोई समस्या है तो इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।